अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में आज की जो ज़रूरी अपडेट है वो शेयर करूंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। पहले saudi arab की जो अपडेट है वो शेयर कर देता हूँ, उसके बाद इंडिया और बाकी अरब देशों की बात करेंगे। तो देखिए, पहला अपडेट है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से। saudi arabia में जितने भी लोग रहते हैं, चाहे वो सिटीजन हो या फिर गैर मुल्की लोग हों, देखिए उनको ये वार्निंग दी गई है कि saudi arabia में रह करके आप जातिवाद ना करें, धर्म को लेके लड़ाई झगड़ा आर्ग्यूमेंट्स ये सब आप नहीं कर सकते saudi arabia में। ऐसा करता हुआ कोई भी बंदा पकड़ा जाता है, 5 लाख रियाल का जुर्माना लगेगा और 1 साल की जेल की सज़ा होगी। ये न्यूज़ मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ, आजकल धर्म को लेके बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स चल रहा, खास करके इंडिया में। तो देखिए, इंडिया में बहुत कॉमन है, फेसबुक में बाकी सोशल मीडिया पे लोग गाली देते रहते हैं, दूसरा का धर्म को इंसल्ट करते हैं, बुरा भला कहते हैं, ये बहुत कॉमन है वहाँ पे। लेकिन saudi arabia में रह के आप ये चीज़ नहीं कर सकते। यहाँ पे जो लोग रह रहे हो, यहाँ का जो रूल रेगुलेशन है उसको फॉलो करना पड़ेगा। टिकटॉक में भी कुछ लोग लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं, दूसरे का धर्म का इंसल्ट करते हैं। तो आप कोई भी धर्म से बिलोंग करते हो मेरे भाई, आप एक दूसरे को रेस्पेक्ट करो, मैं यही बोलूँगा। इंसानियत को पहले सोचो, उसके बाद आप जो भी धर्म से हैं चलिए उसको आप फॉलो करिए, उसमें आपको कोई रोकेगा नहीं, क्योंकि अपना अमाल आप खुद लेके जाओगे, कोई और आपको देगा नहीं। अगर आप अच्छा भी करोगे तो आप उसको साथ में लेके जाओगे, बुरा भी करोगे तो साथ में लेके जाओगे। दो लाइन मैं आप लोगों तक शेयर कर देता हूँ। कहीं पे मैंने पढ़ा था कि पास्ट और कास्ट में उलझोगे लाइफ झंड हो जाएगी। दूसरी अपडेट है इंश्योरेंस से जुड़ा हुआ। देखिए, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो में कहा था आप लोगों को कि saudi arabia में इंश्योरेंस पॉलिसी में बहुत बड़ा चेंजेज होने वाला है। तो फाइनली saudi arabia का हेल्थ काउंसिल के तरफ से अपडेट आ गया है। इंश्योरेंस कार्ड के जरिए अभी हमें 18 और भी नए बीमारियों का लाभ मिलेगा इंश्योरेंस से। अब देखिए, आप एक चीज़ और मैं बता दे रहा हूँ, इंश्योरेंस कार्ड जो आप लोगों के पास रहता है ये सब अलग-अलग रहता है। वो पूरी तरह से डिपेंड करेगा उस कंपनी का कार्ड पे कि वो कंपनी कौन-कौन सा इलाज के लिए पैसा कवर करता है, वही ट्रीटमेंट आप करवा सकते हो। इसके बाद एक अपडेट है saudi arabia का पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तरफ से। कल रात में 2 पाकिस्तानी को गिरफ्तार किया गया। एक बंदा saudi arabia में काम करता था, यहाँ का रेसिडेंट था, और एक बंदा यहाँ का विजिटर था, विजिट वीज़ा लेकर के घूमने आया हुआ था। इन दोनों के पास से नशा करने वाली चीज़ बरामद की पुलिस ने, जिसके वजह से दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। तो देखिए, saudi arabia में जो मेरे भाई काम कर रहे हो, ऐसे लोगों से बच के रहिए जो नशा का या फिर कुछ भी गलत काम करता है। नहीं तो आप जानते हो saudi arabia का कानून, पकड़े जाने पे आपका ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगा। इसके बाद एक अपडेट है नॉनवेज लवर्स के लिए। देखिए मेरे भाई, जो भी चिकन अंडा पसंद करते हो, बहुत खाते हो, आपको बता दें फ्रांस में अभी बर्ड फ्लू का बीमारी आया हुआ है।
और saudi arabia ने फ़िलहाल के लिए फ्रांस के साथ में डील को हटा दिया है, रोक लगा दिया है। वहाँ से अभी अंडा और पोल्ट्री चिकन नहीं मंगाया जा रहा। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी फ्रांस में बर्ड फ्लू आए थे और saudi arabia ने चिकन अंडे पे पाबंदी लगा दी थी। इसके बाद एक अपडेट है दमाम से, जहाँ पे मैं रहता हूँ। देखिए, पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार किया है जो हुंडी से पैसा भेजने का काम करते थे। अभी भी saudi arabia में कुछ लोग हुंडी से ही पैसा भेजते हैं। भाई क्यों ऐसा रिस्क लेते हो जो इलीगल है saudi arabia में? तो देखिए, पुलिस ने ये तीनों बंदों को गिरफ्तार कर लिया है जो हुंडी चलाता था, और इनसे तीन लाख रियाल भी जब्त किया है। अब वो सारा पैसा गया, तीन लाख रियाल इन्हीं का तो नहीं हो सकता, बहुत से लोग लेबर कैटेगरी के भी होंगे उसमें जो पैसा भेजने के लिए दिए थे। तो वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को अवेयर कीजिए, हुंडी वगैरह से पैसा भेजने के लिए मना कीजिए। पहले लोग भेजते थे, पहले उतना चेकिंग नहीं था, अभी बहुत ज़्यादा चेकिंग है। इसके बाद एक अपडेट है Kuwait से जुड़ा हुआ। देखिए, स्किल वेरिफिकेशन टेस्ट, आप लोगों ने यह नाम सुना होगा, कई वीडियो इस पे मैंने बनाया है जो saudi arabia के लिए है। सऊदी हुकूमत ने यह रूल लागू कर दिया है कि saudi arabia कोई भी वर्कर अब आएगा वो सब स्किल्ड वर्कर होना चाहिए। ये यहाँ का विज़न 2030 का प्लान है। हालांकि ये कानून पूरी तरह से लागू नहीं हुआ है। सऊदी हुकूमत ने कहा है जो नए बंदे आएंगे उनका भी टेस्ट होगा, सिलेक्शन के बाद उनका टेस्ट होगा, प्रैक्टिकली थ्योरेटिकली दोनों तरह से टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद उनका वीज़ा लगेगा। कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि पाकिस्तानी के लिए ये रूल लागू हो चुका है। पाकिस्तान में कुछ इंस्टीट्यूट के साथ में saudi arabia का मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स का टीम ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं। अब वहाँ पे स्किल वेरिफिकेशन टेस्ट होगा, तभी पाकिस्तान से लोग आएंगे टेक्निकल सेक्टर में। तो देखिए, सेम इसी तरह का रूल Kuwait ने भी लागू कर दिया है। उन्होंने भी अनाउंस कर दिया है कि अब वो भी स्किल्ड वर्कर लेंगे Kuwait में। इससे पहले एक वीडियो मैंने बनाया है विज़न 2030 का। इस वीडियो के लास्ट में आपको वीडियो मिलेगा, देख लेना। बहुत इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो है, जिस वीडियो में मैंने बताया था कि विज़न सिर्फ saudi arabia ने नहीं रखा है। आप ये गलतफहमी में मत रहना कि विज़न 2030 सिर्फ saudi arabia का है। जितने भी अरब देश हैं सबका विज़न है, सबने लगभग सेम विज़न रखा हुआ है और सब लोग सेम विज़न को लेके काम कर रहे हैं। तो बहरहाल Kuwait गवर्नमेंट का ये प्लान है, वो बंदों को पहले टेस्ट लेंगे, टेस्ट लेने के बाद बुलाएंगे, उसके बाद Kuwait में प्रैक्टिकल टेस्ट एक बार लिया जाएगा। अगर वो बंदा फेल हो जाता है तो फिर उनका वर्क परमिट इशू नहीं होगा, उनको रिटर्न जाना पड़ेगा और रिटर्न का सारा खर्चा जो भी एजेंसी या फिर कंपनी कफिल के थ्रू आया रहेगा वो लोग पे करेंगे। कौन कौन सा प्रोफेशन का टेस्ट होगा इसका फ़िलहाल कोई लिस्ट नहीं है। ये कहा गया है 20 से भी ज़्यादा प्रोफेशन हो सकते हैं इसमें। जैसे इस पे कोई और भी अपडेट आता है मैं वीडियो बना के शेयर कर दूंगा। इसके बाद एक बहुत ज़रूरी अपडेट है इंडिया से, आज reservebankofindia से जुड़ा हुआ, RBI से जुड़ा हुआ।
देखिए, इंडिया में बहुत कॉमन हो गया है upi का पेमेंट, googlepay, phonepay लगभग सबको यूज़ करते हैं। और यूज़ करने के दौरान कई बार ऐसा होता है आप गलत अकाउंट पे पैसा भेज देते हो, उस समय लोग सर को पकड़ लेते हैं कि अब क्या होगा। तो देखिए, इससे पहले भी यही कानून था कि अगर आप गलत अकाउंट में पैसा भेज देते हो, वो सारा डिटेल आपको बैंक में देना पड़ता था, फिर बैंक वाले उसको रिवर्स करने का कोशिश करते थे। इसमें टाइम लगता था, एक हफ्ता दो हफ्ता, और आपका पैसा मिल जाता है। हालांकि ये भी एक रूल है, अगर किसी गलत अकाउंट में पैसा चला जाता है, वो बंदा आपको पैसा देने से इनकार करता है, तुरंत निकाल के खर्चा कर देता है, तो फिर उस पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो देखिए, फ़िलहाल RBI ने ये कहा है, अब अगर गलत अकाउंट में आप पैसा ट्रांसफ़र कर देते हो तो 48 घंटे के अंदर आपका पैसा आपको मिल जाएगा। और ये पैसा दिलाने के लिए आपको हेल्प करेगा बैंक, जो भी बैंक आपका अकाउंट है वो लोग हेल्प करेंगे। अगर वो लोग नहीं करेंगे तो आप इसकी शिकायत कर सकते हो। शिकायत कहाँ पे कर सकते हो, ये वेबसाइट आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अब रिफंड मंगाने का क्या प्रोसेस है उसको भी समझिए। सबसे पहले आपको अपना बैंक में कॉल करके सारा डिटेल देना है कि क्या क्या हुआ, सारा इंसिडेंट बताना है, PPBL नंबर दर्ज करवाना है। उसके बाद आपको विजिट करना है बैंक में। बैंक मैनेजर को आपको एक लेटर लिखना है कि आपसे मिस्टेक हो गया, गलती से कोई और अकाउंट में पैसा चला गया। उस लेटर में आप सारा डिटेल लिखोगे, कौन से अकाउंट में आपको पैसा भेजना था, किस में गया, किस नाम से है, IFSC कोड वगैरह सब कुछ लिखोगे, ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर ये सब कुछ लिखोगे। उस एप्लीकेशन में डेट टाइम वगैरह सब कुछ मेंशन कर दीजिएगा। बैंक वाले आपको खुद बोलेंगे क्या क्या मेंशन करना। उसके बाद 48 घंटे के अंदर आपका पैसा आपको मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।